नमस्कार, आप सभी का स्वागत हमारे इस वीडियो ट्यूटोरियल पर। मैं सत्यनारायण टेलर आज हम आपके साथ इस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक हमारा जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने वित्त वर्ष 2022 में 9.5% की दर से बढ़ेगा। भारतीय अर्थव्यवस्था उच्च मुद्रास्फीति के सामान्य होते नहीं दिख रहे हैं, इसलिए आसार आरबीआई की आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2022 में 9.5% दर से बढ़ेगा। भारतीय अर्थव्यवस्था का मुद्रास्फीति सामान्य होते नहीं दिख रही है, इसके आसार आरबीआई के गवर्नर मिस्टर शशिकांत दास ने कहा है। गवर्नर ने कहा कि अगस्त तक कोविड 19 की दूसरी लहर का असर कम हो गया और दूसरी तिमाही से हमारे देश में आर्थिक विकास बेहतर होगी। आरबीआई के गवर्नर मिस्टर शशिकांत दास ने 9 सितंबर 2021 को ये कहा है कि वित्त वर्ष 2021-22 में इंडियन इकोनॉमिक्स भारतीय अर्थव्यवस्था के 9.5% की दर से बढ़ने की संभावना है। उन्होंने ये भी कहा कि ये कई तेज संकेतांक हैं जो आर्थिक गतिविधियों को तेज गति से बढ़ते हुए बताया जाएगा। इस एक मीडिया कार्यक्रम में बोलते हुए मिस्टर गवर्नर ने ये कहा कि अगस्त तक कोविड 19 की दूसरी लहर का प्रभाव कम हो, हो गया था, लेकिन दूसरी तिमाही से अधिक आर्थिक विकास बेहतर होगी। उन्होंने ये भी आगे बताया कि आरबीआई ने महामारी के कारण आर्थिक विकास पर अधिक जोर देते हुए सरकार द्वारा निर्धारित 2.6% मुद्रास्फीति बैंड पर काम करने का फैसला ले लिया गया है। उन्होंने ये भी कहा कि केंद्रीय बैंक समय समय पर 4% लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में द्रुत गति से आगे बढ़ रहा है और बढ़ना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि मुद्रास्फीति में निरंतर वृद्धि की संभावना नहीं है। आरबीआई ने आरबीआई ने मुख्य गवर्नर ने हमारी मुख्य विशेषताएं बताई है। वैश्विक बाजार में आसान तरलता की स्थिति उन स्थितियों में जो घरेलू बाजारों में उछाल का कारण बन रही है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि मुद्रास्फीति की स्थिति को प्रभावित करने वाली ऊंची संपत्तियों कीमतों का कोई सबूत बाजार में नजर नहीं आता है। आरबीआई के उदार रुख को जारी रखने पर बोलते हुए मिस्टर शशिकांत दास ने कहा है कि उन्होंने यह आगे कहा कि आरबीआई के दर निर्धारण पैनल द्वारा मीटिंग की जाएगी और उन्होंने शीर्ष बैंकों में उच्च मुद्रास्फीति को सामान्यीकृत होते नहीं देख देख रहा है। दास ने आगे ये भी बताया कि जून तिमाही थ्री थ्री मंथली जो वैश्विक रिपोर्ट होती है उसके अंत में बैंकिंग प्रणाली का सकल और गैर निष्पादित परिसंपत्तियां अनुपात 7.5% रहा है, वो अब तक के प्रबंधनीय है। आरबीआई के गवर्नर ने कहा कि सरकार को क्रिप्टो करेंसी के बारे में भी गंभीर रूप से मुद्रा और चिंताओं का अवगत करा दिया गया है, विचार विमर्श चल रहा है। भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में भारतीय रिजर्व बैंक की क्या पृष्ठभूमि, इसके पहले अगस्त में अपनी द्विमासिक की मौद्रिक नीति की समीक्षा की गई और चालू वित्त वर्ष 2021-22 के लिए वास्तविक सकल सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि का अनुमान 9.5% दर बरकरार रखा गया है।
आरबीआई ने अपने उदार रुख को जारी रखने के लिए रेपो दर में भी परिवर्तन चार प्रतिशत और रिपो रिवर्स रेपो दर में थ्री पॉइंट थ्री फाइव प्रतिशत अपरिवर्तित रखने का फैसला किया है। और आरबीआई के गवर्नर ने कहा है, उल्लेख किया है कि कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर में ढील और अर्थव्यवस्था को फिर से खोलने के लिए घरेलू और आर्थिक गतिविधियों को सामान्य बनाने के लिए बजट बूस्टर का आयोजन भी किया जा रहा है। Thank you for this video.